राधे राधे एवरीवन, आप सभी को विश्वकर्मा जयंती की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम विश्वकर्मा जयंती की बहुत ही सरल पूजा विधि जानेंगे, जिसे आप बिना किसी भी ब्राह्मण आदि के बुलाए स्वयं से भी बहुत ही ईजीली कर सकते हैं। तो देखिए, हिंदू धर्म में विश्वकर्मा पूजा का बहुत ज़्यादा महत्व बताया गया है। हर साल विश्वकर्मा पूजा कन्या संक्रांति के दिन मनाई जाती है। अभी भाद्रपद मास चल रहा है, इस मास सूर्य सिंह राशि से निकल करके कन्या राशि में जाएंगे, इसलिए इस तिथि को कन्या संक्रांति कहा जाता है। शास्त्रों में ऐसा बताया गया है कि कन्या संक्रांति तिथि पर शिल्पकार विश्वकर्मा जी का अवतरण हुआ था। इस शुभ अवसर पर ब्रह्मा जी के मानस पुत्र शिल्पकार विश्वकर्मा जी की पूजा की जाती है। शिव जी का त्रिशूल, लंका महल, द्वारिका आदि देवी देवताओं के अस्त्र शस्त्र और भवन निर्माण का कार्य भगवान विश्वकर्मा की ही then है। भगवान विश्वकर्मा को इस संसार का पहला इंजीनियर कहा जाता है। इन्हें निर्माण और सृजन का देवता कहा गया है। इसी कारण से निर्माण और सृजन से जुड़े हुए लोग विश्वकर्मा जयंती के दिन विश्वकर्मा भगवान की पूजा करते हैं। इस दिन घरों में, फैक्ट्रियों में, कल कारखानों में, ऑफिसेज में विश्वकर्मा भगवान की पूजा की जाती है। इस दिन सभी कारखानों में काम नहीं होता है, बल्कि मशीनों को साफ सुथरा करके उन्हें सजा करके उनकी पूजा की जाती है। इससे उद्योग और व्यापार में उन्नति होती है। इस दिन अस्त्र शस्त्रों की भी पूजा की जाती है। तो विश्वकर्मा जयंती के दिन सुबह सवेरे आप स्नान करके शुद्ध वस्त्र पहने, परिवार सहित और जो भी आपके वर्कर्स हैं उनके सहित मिलकर के आप इस पूजन को करें। तो जहाँ भी आप पूजा कर रहे हैं ना, वहाँ पर एक चौकी लगाएं। चौकी के ऊपर आप विश्वकर्मा भगवान का कोई भी चित्र या मूर्ति स्थापित करें, फूलों के ऊपर या चावलों के ऊपर। उसके बाद में एक कलश की स्थापना करें। कलश के नीचे अष्टदल कमल बनाएं चावलों से और कलश को कंठ तक जल से भर के उसके अंदर यहाँ पर सिक्का, सुपारी, हल्दी की गांठ, थोड़े से चावल फूल डालें और उसके ऊपर स्वास्तिक भी बना लें और कंठ में मौली बांध लें और आम के या अशोक के पत्ते लगाएं। 5 या 7 पत्तों को अच्छे से टीका कर लें। उसके बाद में उसके ऊपर एक नारियल की स्थापना करें। नारियल का मुख या तो अपनी ओर करें या ऊपर की ओर करें। आप चाहें तो यहाँ पे दीप कलश भी बना सकते हैं। और इसके बाद में गणेश जी की स्थापना करें फूलों के ऊपर। उसके बाद में जो भी आपकी देखिए अस्त्र शस्त्र हैं या जिससे भी आप काम करते हैं, लैपटॉप से करते हैं, मोबाइल से करते हैं, तो मैं मोबाइल से, पेन से और ट्राइपॉड से काम करती हूँ, तो ये मैंने रख लिया है। आपके क्षेत्र से संबंधित जो भी वस्तुएं हो ना, आप उसका पूजन कर सकते हैं। कोई भी मशीन है, आप सिलाई का काम करते हैं तो सिलाई मशीन साइड में रख सकते हैं। जो भी औजार हों आपके, उन्हें आप पूजा में रखें, उनका भी पूजन किया जाएगा। और उसके बाद में एक धूप दीप प्रज्वलित कर लें और ऐसे जल के छींटे दे करके सभी को हम स्नान करा देंगे, अपने ऊपर भी जल का छींटा दे देंगे और हम अपनी पूजा का संकल्प लेंगे। और इसके बाद में गणेश भगवान का देखिए सबसे पहले हम पूजन करेंगे, उनको वस्त्र रूपी कलावा अर्पित करेंगे। और यहाँ पर देखिए कलश के ऊपर भी हम ऐसे यहाँ पर वस्त्र रूपी कलावा अर्पित करेंगे। विश्वकर्मा भगवान को भी हम ऐसे वस्त्र अर्पित कर देंगे, उन्हें जनेऊ अर्पित कर देंगे।
और इसके बाद में सभी को हम तिलक करेंगे। तो देखिए, अगर आपकी बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी मशीनें हैं, बड़ी फैक्ट्री है, तो आप वहाँ पर भी ये चौकी को आप स्थापित कर सकते हैं और उनका पूजन भी साथ ही साथ कर सकते हैं। मशीनरियों को अच्छे से सजा लें, उन्हें साफ़ सुथरा कर लें, उनका पूजन करें, उनके ऊपर स्वास्तिक बनाएं, अक्षत, रोली, मौली, चंदन और कुछ पुष्प और मिष्ठान अर्पित करके मशीनों का पूरे विधि विधान से पूजन करें। तो यहाँ पर सभी को हम तिलक कर रहे हैं और यहाँ पर विश्वकर्मा भगवान की जो फोटो में अन्य देवी देवता दिए गए उनका भी हम तिलक करें और जितने भी अस्त्र शस्त्र दिए गए ना उन सबका पूजन हम करेंगे, सबका टीका करेंगे। और उसके बाद में जो हमने यहाँ पर पूजा में अपने औजार रखे हैं ना उनका भी हम ऐसे तिलक करेंगे, अक्षत अर्पित कर देंगे सभी को। उसके बाद में फूल माला हो तो फूल माला अर्पित करें, नहीं तो आप ऐसे फूल भी अर्पित कर सकते हैं। गणेश भगवान को लाल फूल अर्पित करें यदि हो तो, नहीं तो कोई भी हो फूल वो आप अर्पित करें। आपकी मशीनरी है, कोई भी चीज़ें हैं तो उनको भी आप सुंदर फूलों से सजा लें, माला उन पे आप अर्पित करें। उसके बाद में भोग अर्पित करें। भोग में आप कोई भी मिठाई ले सकते हैं, लड्डू, पेड़ा, बर्फ़ी या कोई भी जो आप बांटना चाहें मिष्ठान उसको ले लें। उसी के साथ में फल का भोग आप लगा सकते हैं। जल का एक हम ऐसे लोटा भर के रखते हैं और यहाँ पर सुनी जाती है विश्वकर्मा भगवान के जन्म की कथा, यहाँ पर सुनी जाती है हाथ में फूल लेकर के। कथा का वीडियो आपको हमारे चैनल पे अलग से मिल जाएगा। और उसके बाद में देखिए, कथा जब संपूर्ण हो जाती है तो फूल को आप या तो भगवान जी के पास छोड़ दें या जल के लोटे में डाल दें। बाद में जल के लोटे को आप सूर्य को अर्घ्य दे सकते हैं। उसके बाद में हम आरती करते हैं। आरती या तो इसी दिए से कर लें या फिर आप अलग से कपूर से या अलग दिया जला करके भी आप पूजन आरती ऐसे कर सकते हैं। आरती करने के बाद में हम यहाँ पर देखिए प्रार्थना करेंगे अपने कारोबार में, अपने व्यापार में, अपने कार्य क्षेत्र में उन्नति के लिए, घर में सुख समृद्धि के लिए। इस तरीके से हम प्रार्थना करेंगे और पूजा में रही कमियों को दूर करने के लिए हम कुछ ना कुछ यहाँ पे दक्षिणा जरूर अर्पित करेंगे। बाद में इस दक्षिणा को आप किसी को भी दान कर सकते हैं, ब्राह्मण आदि को भी आप इसे दे सकते हैं। तो ऐसे बहुत ही सिंपल तरीके से आप विश्वकर्मा जयंती पर ये पूजन कर सकते हैं। विश्वकर्मा भगवान जी का पूजन दोपहर के समय किया जाता है। जब भी हमारे वर्किंग आवर्स होते हैं, जब हम अपने वर्कर्स के साथ इस पूजन को कर सकें तब ये पूजन किया जाता है। और यहाँ पर इतना भोग जरूर लगाएं ताकि सभी में बांटा जा सके। ज़्यादा से ज़्यादा भोग अर्पित करें। पूजा के थोड़ी देर बाद आप इस चौकी को हटा सकते हैं। कलश के जल को सभी में छींटा दे दें, सभी में प्रसाद बांट दें। तो ऐसे पूजन करना है, आप खुद भी कर सकते हैं, किसी ब्राह्मण आदि से भी पूजन करा सकते हैं। और आज के दिन आप अपने वर्कर्स को कुछ ना कुछ गिफ्ट जरूर दें, उन्हें खुश करें, उन्हें प्रसन्न करें ताकि आपके कारोबार में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की हो सके। तो अब जान लेते हैं कि वर्ष 2024 में हमें ये जयंती कब मनानी है। देखिए, 16 सितंबर को कन्या संक्रांति शाम को 7:30 बजे के करीब हो रही है। तो कुछ भक्तजन तो इसे 16 सितंबर को मना रहे हैं और अगले दिन 7:30 बजे तक ये संक्रांति रहने वाली है। तो कुछ भक्तजन इसे उदया तिथि में 17 सितंबर को मनाएंगे। वैसे हर वर्ष मुख्य रूप से ये 17 सितंबर को ही मनाई जाती है। तो वीडियो यदि आपको यूजफुल लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में विश्वकर्मा भगवान की जय आप अवश्य लिखें।